करेंगे, मिक्स करेंगे अच्छा से, और तब reaction दोनों के बीच होना चालू हो गया। और आप जैसा कि देख रहे हैं इसका कलर क्या हो गया।
Colourless.
Welcome to education to knowledge yatra। और आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे neutralization process जो है आपको बेसिकली ये class- 7th का एक्टिविटी 5.5 है, यानी फिफ्थ चैप्टर का फिफ्थ एक्टिविटी, मतलब कि acid base and salt का फिफ्थ एक्टिविटी।
Fifth activity.
यस, ठीक है। तो ये प्रोसेस ऑफ neutralization, तो इसमें बेसिकली जितना भी कहानी आपको दिया हुआ है उसके अनुसार अगर हम बात बोलें तो इसमें हमें तीन, तीन बेसिक क्या चाहिए, मटेरियल चाहिए इस प्रयोग को करने के लिए। तो इसके लिए हमें चाहिए क्या क्या, first, first is your sodium hydroxide, sodium hydroxide solution, and second is your phenolphthalein solution, and third is your acid, acid hydrochloric acid है बेसिकली।
So yes sir. Yes sir. Phenolphthalein. Yes sir. Acid. Yes.
अ, लेकिन एसिड कुछ भी लिया जा सकता है, समझ गए आप लोग। एसिड को हाथ वगैरह नहीं लगाइएगा, क्योंकि इसमें ये आपको लिखा हुआ है कि to be demonstrated by the teacher in the class, यानी कि ज़्यादा इसको में केयर करने की आवश्यकता है नहीं है।
नहीं। है।
कैसे है, समझ गए।
है।
अच्छा, इसके बाद हाँ कुछ चीज़ें जो है जैसे वाटर, वाटर आपको छूने के लिए दे सकते हैं, समझ गए है कि वाटर से तो कुछ होने वाला नहीं है, वाटर तो आप लोग पी भी जाते हैं, नहीं साथ साथ हम भी पी जाते हैं, ठीक, चलिए ठीक है, ध्यान दीजिए।
Yes. Yes. कहेगा आप पी जाए।
<clears throat> लेकिन एसिड यहाँ पर डाइल्यूट लिए हैं, यस। तो उसके बाद अ, सबसे पहले क्या करते हैं, जो, जो भी दिया हुआ है आप मैच कर लीजिएगा, आप पढ़ लीजिएगा। अब पढ़ करके यदि आप सुदूर रहने वाले, यदि आप दूर मौजूद हैं और आपको चीज़ें नहीं समझ में आती है तो आप कमेंट में उससे संबंधित डाउट को पूछ सकते हैं, हम नेक्स्ट वीडियो में उसका हम उत्तर करने की कोशिश करेंगे। तो इसके लिए हम यहाँ पर देखिए दो टेस्ट ट्यूब यहाँ पर लिया गया है। मैं टेस्ट ट्यूब ना लेकर के, अ, एक फ्लास्क ले लिए हैं, फ्लास्क, कोनिकल फ्लास्क, समझ गए। उसके बाद इस फ्लास्क में सबसे पहले हम वाटर को ऐड करेंगे, ओके ठीक है।
Yes sir.
तो वाटर को ऐड करिए रोहित, और ठीक से, चलिए ठीक है, इतना काफ़ी है, करीब हंड्रेड एम एल तक वाटर ले सकते हैं। ये जरूरी नहीं है कि कितना एम एल तक ले सकते हैं, कितना भी एम एल तक लिया जा सकता है, इसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कितना ही एम एल तक लेना है, लेकिन एक बेसिकली प्रयोग में लिखता है कितना एम एल तक लें, समझ गए।
Yes.
तो अब ज़्यादा लें तो क्या होगा इसके बारे में इसमें नहीं रहता है, वो आप प्रयोग करने के बाद ही, experiment करने के बाद ही वो चीज़ हम लोग समझते हैं। आप खड़े क्यों हैं, ध्यान दीजिए इधर।
तो अब इसमें हम फिनोप्थिलीन सॉल्यूशन को ऐड करेंगे। राघवेंद्र फिनोप्थिलीन खोलिए, चूंकि फिनोप्थिलीन जो है से, अ, आपको उतना हार्मफुल नहीं है, मतलब, अ, स्किन के लिए। डालिए 10 बूंद तक डालिए, 10 ड्रॉप। और फिनोप्थिलीन का जो कलर रहता है वो आपको कैसा रहता है, कैसा कलर है, और डालिए, और डालिए, डालिए। अ, हाँ, कैसा कलर है,
वाटर जैसा।
कलरलेस, वाटर जैसा मीन्स कलरलेस, ठीक है, होने दीजिए, ठीक है।
Colourless.
तो चलिए अब काफी है इतना। और एक चीज समझ लीजिए, ये आपको वाटर और प्लस फिनोप्थिलीन इसमें है, वाटर और फिनोप्थिलीन है।
Yes. Phenolphthalein.
तो आप जैसा कि सब जानते हैं कि वाटर न्यूट्रल सोलू-, न्यूट्रल है, न्यूट्रल मटेरियल है, हैं?
Yes sir.
तो न्यूट्रल मटेरियल में फिनोप्थिलीन का कलर कैसा इंडि-, ये इंडिकेटर जो है से कैसा कलर दे रहा है, किसी प्रकार का नहीं, कलरलेस, यानी कलरलेस दे रहा है, तो ये इंडिकेट कर रहा है।
Colourless.
अच्छा, आप पहले से स्टडी में आप लोग ये चीज़ पढ़ चुके हैं, आप लोग क्लासरूम में, अ, बताए थे कि इसे, अ, जो हमारा, अ, ये फिनोप्थिलीन है वो कैसा मीडियम में या कैसा सॉल्यूशन में वो कलरफुल हो जाता है, कैसा, बेसिक सॉल्यूशन में।
Base and acid.
तो बेसिक सॉल्यूशन में होता है, अ, आपको कैसा कलर, पिंक हो जाता है।
Pink.
चलिए ठीक है, तो बेस, अ, 10% इसमें बेस किया हुआ है, अ, आप चाहें तो इसमें सॉप का, अ, डाल सकते हैं, सॉप का सॉल्यूशन डाल सकते हैं, ठीक। तो हर्षित इसको डालिए धीरे धीरे, ठीक है। अब इसमें, अ, चलिए इतना आपको इसका कलर और डालिए, बस बस, ठीक है। तो ये हमारा हो गया पिंक कलर हो गया।
Pink.
तो पिंक कलर क्या शो कर रहा है, this solution is basic, this solution is basic in nature.
Basic.
अब बेस को देखिए, ये आपको बेस हुआ, बेस का फॉर्मूला ये है। अ, बेसिकली आप लोग फॉर्मूला के बारे में थोड़ा आगे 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 मतलब कि और, अ, हाई लेवल के क्लास में आप लोग सीखेंगे। तो ये आपको बेस हो गया। और बेस को न्यूट्रलाइज करने का काम कर, कौन करता है, acid.
Acid.
This is your hydrochloric acid and when, uh, it react with base means sodium hydroxide, then it form sodium chloride and water, ठीक है।
Water.
तो सोडियम क्लोराइड आपको न्यूट्रल है, ठीक, न्यूट्रल है, तो जैसे जैसे ये बनेगा आपको हो जाएगा न्यूट्रल, ठीक है। उसके बाद अगर ये एसिडिक सॉल्यूशन रहे तो एसिडिक सॉल्यूशन में भी कलरलेस होता है, तो बी केयरफुल, थोड़ा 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 हम लोग क्या कर रहे हैं, अ, धीरे धीरे इसको न्यूट्रलाइज करते हैं। तो आप लोग एसिड को हाथ मत लगाइएगा, इसको थोड़ा सा रख देते पकड़िए इसको, इसको यहाँ से पकड़िए, ठीक। और ये हमारा एसिड हाइड्रोक्लोरिक एसिड है 35%, और ये डाइल्यूट 35% है। और इसको ड्रॉप बाय ड्रॉप इसको हम डालते हैं, वन टू
धुआँ निकल रहा है।
थ्री, ठीक है। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, मिक्स करेंगे अच्छा से, और तब reaction दोनों के बीच होना चालू हो गया। और आप जैसा कि देख रहे हैं इसका कलर क्या हो गया, हाँ कलर खत्म हो गया।
कलरलेस।
तो कलर खत्म होने का क्या आपको है कि ये जो है दोनों रिएक्ट कर लिया, इसके बाद वाटर ये बन गया। यदि इसका रेशियो मीन्स बेस का रेशियो यदि बढ़ाया जाए तो वापस ये कलर आ सकता है, क्योंकि इसमें फिनोप्थिलीन पहले से अभी भी अभी भी मौजूद है, अभी भी मौजूद है।
आ सकता है। यस।
तो फिलोप ये फिनोप्थिलीन अभी भी मौजूद है, तो बेस को डालिए अंकित, अगेन जो बेस है, और बे, ये फिनोप्थिलीन नहीं, बेस, बेस,
फिनोफ्थेलिन नहीं बेस।
ठीक है, बेस को डालिए। और जो एसिड जो है, चूंकि टेन परसेंट ये है, ठीक, ठीक है, ठीक है, ठीक। और जब भी डालेंगे तो इसके किनारे साइड में आपको इस तरह से आपको नहीं ठेकाएंगे। क्यों?
लग सकता है।
हाँ, क्योंकि इसमें पहले से अगर मटेरियल वगैरह कोई पहले एसिड डालें तो उसको लग सकता है, और इसमें जो रिएजेंट बॉटल है उसमें जा सकता है, ठीक है। तो इसको मिक्स करते देखते हैं कि किसका रेशियो कौन लड़ाई में तेज होता है। चलिए, अभी इसका ज़्यादा है, किसका ज़्यादा है?
बेस।
बेस का रेशियो देते। अगेन इसको हम एसिड डाल करके न्यूट्रलाइज करते हैं। रुक जाइएगा, अब थोड़ा सा कंट्रोल्ड reaction करते हैं। वन ड्रॉप ऑफ, लेकिन वन ड्रॉप काफ़ी है, ठीक, वन ड्रॉप काफ़ी है नहीं। अगर अधिक ड्रॉप अगर हम इसको डाल देते हैं, सपोज ज़्यादा डाल दिए, तो भी उसका कलर वही रहेगा, कलर बदलने वाला नहीं है, माने कलरलेस ही रहेगा, ठीक।
अब इसको में एसिड का रेशियो इतना ज़्यादा हो गया, इतना ज़्यादा हो गया कि अगर थोड़ा सा इसको स्थिर होने देते हैं ताकि ये स्टेबल हो जाए, और इसका अगर थोड़ा सा डालें तो आएगा तो ज़रूर, पिंक होगा तो ज़रूर, बेस डालेंगे, लेकिन जैसे ही उसको हम पूरा अच्छी तरह से मिलाएंगे, मत, मतलब कि इसको कहते हैं डिफ्यूजन, इसको कहते हैं जैसे ही डिफ्यूजन होगा तैसे ही वापस उसका कलर खत्म हो जाएगा।
Diffusion.
तो इसके कैप को थोड़ा सा ओपन कीजिए, आप जैसा कि देख सकते हैं इसमें पिंक, हल्का हल्का पिंक आपको दिखाई पड़ रहा होगा, ऐसा है ना, है ऐसा।
Yes. Yes.
और इसको घोले तो देखिए फिर से खत्म हो गया, है ना।
यस।
फिर से यदि डालें तो पिंक आपको पता चलेगा।
हाइड्रोक्लोरिक में ज़्यादा है।
और फिर से देखिए हाइड्रोक्लोरिक एसिड ज़्यादा है तो फिर से इसको जैसे जैसे ख़त्म हो जा रहा है। और ज़्यादा अगर इसके रेशियो को बढ़ाता, बढ़ाते जाएं, अभी भी, अभी भी ज़्यादा, अभी हाइड्रोक्लोरिक एसिड ज़्यादा है, जब ये पूरा पिंक हो जाएगा, जैसे अभी भी हो सकता है कि ज़्यादा हो, अभी भी अधिक है, नहीं,
Yes, sir. Yes, sir.
Yes.
ठीक, अब, अब बहुत ज़्यादा इसको डाल देते हैं, तो जब बहुत ज़्यादा डाल देंगे तो जब पिंक हो जाएगा तो पता चल जाएगा कि, अ, अब बेस का जो रेशियो है से बढ़ गया,
अधिक अधिक है।
ठीक है।
ठीक है। तो ये हमारा हो गया neutralization reaction का डिमॉन्स्ट्रेशन, समझ गए, neutralization process. अभी थोड़ा सा ये केमिकल reaction ऐसे है, आगे पढ़िएगा। ये आपको हो गया एक्टिविटी 5.5 किसका, class- 7th का, NCERT का, ठीक है।
Seven.
तो अब इसी तरह से मिलते हैं फिर अगले हम लोग किसी एक्टिविटी में। अगला एक्टिविटी हमारा 5.3 एक रह गया था ना, ठीक है, तो 5.3 किसी नेक्स्ट क्लास में हम लोग करेंगे।
Yes, sir.
तब तक के लिए जय हिंद।